भाई अब तो मेरी बोतल में रखे इंग्लिश प्रेस के आँसू भी सूख गए हैं। ये बेयरस्टो, जो रूट, Ben Stokes, इन सबके जो आँसू थे वो मैंने पी पी के खत्म कर दी बोतलें अपनी। लेकिन इंडिया इस सीरीज में एंटर करते में जिस तरीके से बुली की जा रही थी इंग्लिश मीडिया के एंड से कि भाई विराट कोहली नहीं है, इनका तो कुछ नहीं हो सकता क्योंकि इनके पास इनका बेस्ट प्लेयर ही नहीं है। अब बेस्ट प्लेयर नहीं है तो ये टीम कैसे बेस्ट अपना निकाल पाएगी। लेकिन इस सीरीज में जो कैरेक्टर, जो आप बोलोगे टेम्परामेंट और जो एंथुसियाज्म हमारे यंगस्टर्स ने दिखाया है ना, इसकी तारीफ होनी बनती है। जिस तरीके से यहाँ पर आपके मैनेजमेंट ने इस सिचुएशन से डील किया, राहुल द्रविड़ ने और आपके रोहित शर्मा ने जिस तरीके से स्टेप अप किया इस डिफिकल्ट फेज में, वो कहानी बयां करता है कि इंडियन क्रिकेट अभी कितने राइट ट्रेजेक्टरी पे। अब देखो 122 साल की टेस्ट हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ है, 112 साल में पहली बार ऐसा हुआ है बल्कि, कि यहाँ पर जो टीम वन नील डाउन गई है उस सीरीज को उन्होंने 4-1 से जीता है जाकर। बैज़बॉल की बहुत हाइप थी, बैज़बॉल ये वो फलाना ढिकाना, India won't be able to you know, आप बोलोगे कैपिटलाइज ऑन सिचुएशंस जहाँ पर बैज़बॉल उन पे एग्रेसिव के केस के साथ यहाँ पर चढ़ाई करने की कोशिश करेगी। आप यहाँ पर देखो हर मैच में आपको एक अलग मैच विनर देखने को मिला है। पहले टेस्ट मैच में yes things went against us, हमने के एस भरत को खिलाया, हम वहाँ पर नहीं जीत पाए। सेकेंड टेस्ट में हम जीते, ले देकर जीते, बट जैसे ही आपका थर्ड टेस्ट आया ना, हमने ध्रुव जुरेल और आपके सरफराज को बोला कि चलो ठीक है बच्चों आ जाओ, अब हो गया, हम टेस्ट मैच हार चुके हैं, हम अगला टेस्ट मैच जीत गए, भले ही हमने ड्रॉ कर ली सीरीज, लेकिन it's time to upgrade our self. और सरफराज और ध्रुव जुरेल ने पहले टेस्ट मैच में अच्छी इनिंग्स खेली, दोनों प्लेयर्स की तरफ से हमें एक अच्छा आप बोलोगे स्टेबल, अ, बैटिंग परफॉर्मेंस देखने को मिला। सरफराज दोनों इनिंग्स में यहाँ पे हाफ सेंचुरी बनाई। अगले टेस्ट में जाकर आप, आपने देखा कि आकाशदीप ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली और फिर आपके शुभमन गिल ने स्टेप अप किया, फिर आपके जायसवाल ने जाकर वहाँ पर डबल सेंचुरी बना दी। तो इस वक्त पे आपको हर मैच में एक अलग मैच विनर देखने को मिला है। जो आपके रोहित शर्मा की सीरीज में आते में बहुत ज्यादा निंदा की जा रही थी कि भाई रोहित शर्मा के बल्ले से रन नहीं बन रहे हैं और के एल, के एल राहुल नहीं है यहाँ पे, विराट कोहली नहीं है, तो अब तो रोहित शर्मा को रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ खेलना होगा। आपको वो मैच याद है जहाँ पर लगातार मार्क वुड और जिमी एंडरसन टेस्ट कर रहे थे आपके रोहित शर्मा को, बाउंसर्स पे बाउंसर डाल के उनको उकसा रहे थे कि भाई शॉर्ट, शॉर्ट पिच बॉल डाल रहे हैं तुमको, तुम पुल शॉट खेलो। But Rohit Sharma in that moment थोड़ा सा हेल्ड बैक करते हैं अपने आप को, थोड़ा सा टीम के बारे में सोचते हैं और पुल शॉट नहीं खेलते हैं। और 33 पे 3 के बाद जडेजा के साथ मिलकर अपनी इनिंग्स को 131 तक लेकर जाते हैं वो, और फिर उसके बाद जाकर आउट होते हैं। और अगर उस दिन रोहित शर्मा टिक जाते तो एक बड़ी डबल हंड्रेड भी देखने को मिल जाती। फिर चौथे टेस्ट मैच में ध्रुव जुरेल की वो पारी, जुझारू पारी आपकी, जहाँ पर पूरी टीम ताश के पत्तों की तरह बिखर रही थी, फिर ध्रुव जुरेल ने आकर यहाँ पर टीम को संभाला, इक्यानवे रन की पारी खेली, आपके कुलदीप यादव ने उस मैच में जिस तरीके से फ्रस्ट्रेट किया इंग्लैंड के बॉलर्स को, वो कहानी बयां करता है कि ये टीम में पोटेंशियल कितना है और इस टीम को पता है कि टेस्ट क्रिकेट की इंपॉर्टेंस क्या है, और उस टेस्ट क्रिकेट की इंपॉर्टेंस को और ज्यादा हाईलाइट करने के लिए बीसीसीआई के एंड से जो डिसीजन आया है ना, वो बहुत जरूरी था। क्योंकि यहाँ पर अब आप देख रहे हो कि आपके जो प्लेयर्स हैं वो सीरियसली नहीं ले रहे इस फॉर्मेट को, और जो डोमेस्टिक में प्लेयर्स अपनी एड़ियाँ घिस रहे हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, जो इंडियन कैप अर्न करने के लिए इतनी मेहनत करते हैं, उनको कॉल अप नहीं मिल पाता। आई थिंक ये बिल्कुल सही डिसीजन है जहाँ पर आपने डोमेस्टिक सर्किट का अपना जो हाइप है वो थोड़ा सा राइज करने की कोशिश की है और आपने उन प्लेयर्स को वो डिजर्वेड पे राइज दिया है, जो वो डिजर्वेड आपको बोलोगे फाइनेंशियल हेल्प दी है, जो आपकी इंडियन क्रिकेट को ऊपर लेके जाना चाहते हैं रेड बॉल फॉर्मेट में। आप यहाँ पर देखो इस पूरे टेस्ट मैच में मोहम्मद सिराज ने मिनिमम अमाउंट ऑफ ओवर्स डाले, लेकिन he was very important for us. इस धर्मशाला टेस्ट में आते में हमारे ऊपर प्रेशर था क्योंकि उनके पास काफी अच्छा पेस अटैक था और हमें लग रहा था कि यार सीमिंग कंडीशन होंगी, थोड़ी सी नमी होगी पिच में, आपका एयर प्रेशर थोड़ा सा ज्यादा रहता है आपके पहाड़ों में, और धर्मशाला पे वैसे भी आपका बॉल है काफी मूव करता है। लेकिन आप ये देखो कि इस टेस्ट मैच में out of possible twenty wickets, 18 wicket हमारे स्पिनर्स ने लिए हैं। और इस पूरे, पूरी सीरीज के लिए दो तीन बिग कॉल्स थे, वो थे पहली बात तो के एस भरत को ड्रॉप करके ध्रुव जुरेल को प्रमोट करना। आई थिंक वो बहुत ही गट्सी कॉल था क्योंकि आपने यहाँ पर ध्रुव जुरेल को टेस्ट नहीं किया था, आपको पता नहीं था ध्रुव जुरेल क्या लेकर आने वाले हैं। उसके बाद आपने यहाँ पर अक्षर पटेल को सेकंड टेस्ट मैच के बाद जीतने के बाद ड्रॉप किया और आपने कुलदीप यादव को मौका दिया। And Kuldeep Yadav since that game never looked back, he looked like a man on a mission. आप पिछले टेस्ट मैच की बात करो, and not just as a bowler, Kuldeep Yadav hasn't played this this series as a as a pure bowler, he has played this series as a allrounder. क्योंकि आप देखोगे 131 बॉल 132 बॉल वो इंसान खेल रहा है, इक्यानवे बॉल वो इंसान खेल रहा है, आज भी 39 ऑड रन बनाए उसने, तो he can bat and with each game he is improving on that. आप बोलोगे बैटिंग, uh, उस पे फ्रंट पे। तो ये अभी जो टीम इंडिया ने इस सीरीज में करके दिखाया ना, ये हम में से किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था, क्योंकि जितने ज्यादा सेटबैक्स हमने झेले सीरीज में, पता चला कि चलो शुरू के दो टेस्ट मैचेस में विराट कोहली नहीं होंगे, लेकिन उसके बाद आ जाएँगे। फिर पता चला विराट कोहली पूरी सीरीज में ही नहीं होंगे। पहला टेस्ट मैच खेला उसमें आपके केएल राहुल इंजर्ड हो गए। सेकंड टेस्ट में आते में आपके पास फिर ना केएल राहुल थे ना आपके रविंद्र जडेजा थे, और फिर उसके बाद भी आपने वो टेस्ट मैच जीता। और फिर तीसरे टेस्ट में आते आते अब आप ये देखो, रविचंद्रन अश्विन इकलौते वो खिलाड़ी हैं आपके टेस्ट क्रिकेट की हिस्ट्री के जिन्होंने अपने पहले टेस्ट मैच में पंजा लिया है और जिन्होंने अपने सौवें टेस्ट मैच में पंजा लिया है। आज के इस गेम में आप बोलोगे Ravichandran Ashwin was not at his absolute best, या पिछले टेस्ट में भी Ravichandran Ashwin was not at at his absolute best, but what he did was he kept on bowling those deliveries at the right areas. और बैज़बॉल की जो हवा थी कि हम मार के खेलेंगे, मार के खेलेंगे, आप ये टेस्ट मैच एक इनिंग से हारे हो, आप पिछला टेस्ट मैच बुरी तरीके से बुली होके आ रहे हो, आप अपना जो दूसरा टेस्ट मैच था वो भी गंदी तरीके से हारे थे। आप पाँच टेस्ट मैच की सीरीज में जो गेम इकलौता जीते वो भी सिर्फ इस वजह से क्योंकि हमारे बैट्समैन सीरियसली नहीं खेले उस टेस्ट मैच में। और अगर अगर हमारे पास के एस भरत की जगह उस टेस्ट मैच में भी अगर हमारे पास ध्रुव जुरेल होता तो यहाँ पर हम डेफिनेटली वो टेस्ट मैच भी जीतते। मोरल विक्ट्रीज इंडियन मतलब इंग्लैंड टीम की समझ में नहीं आती मुझे। बेन स्टोक्स से ज्यादा ओवर प्रोटेक्टेड प्लेयर मैंने नहीं देखा। हमारी इंडियन मीडिया विराट कोहली को नहीं छोड़ रही थी भाई, जब विराट कोहली के बल्ले से सिर्फ सेंचुरीज नहीं निकल रही थी, रन्स बन रहे थे बट सेंचुरीज नहीं निकल रही थी। इस पूरी टेस्ट सीरीज में मैंने बेन स्टोक्स के बल्ले से रन बनते नहीं देखे, but still English media commentators जो थे उन्होंने रोहित शर्मा का विकेट लिया और वहाँ पे बेन स्टोक्स की भाई गाथाएँ लिखी जा रही हैं कि that's what he brings to the table, how that's how important he is, ये वो फलाना ढिकाना। I get it भाई, उसने वर्ल्ड कप जिता दिया आपकी इंग्लैंड को, उसके पास एजबेस्टन वाले मोमेंट्स हैं, उसके पास और टी ट्वेंटी वाले मोमेंट्स हैं, definitely I get that, but आप यहाँ पर इतना प्रोटेक्शन किसी और प्लेयर के लिए नहीं देखते। Indian team, oh sorry England team and English media tends to over hype their talent या फिर आप tends to over protect their talent. और आप देखोगे आज की इस टेस्ट विक्ट्री में भी ना, their expert will cry on social media. इसी विकेट के ऊपर हमने 400 से ज्यादा रन बनाए हैं और इसी विकेट के ऊपर इंग्लैंड की टीम यहाँ पर आप कुल मिला के साढ़े पांच सौ रन का आंकड़ा नहीं छू पाई, आपके छह सौ रन का आंकड़ा नहीं छू पाई। तो इतना खराब विकेट नहीं था, हमारे गेंदबाजों ने गेंदबाजी अच्छी की है। Jonny Bairstow in his hundred test T twenty format समझ के खेल रहे हैं भाई साहब। आप ये देखो कॉकीनेस देखो आप जरा, Jonny Bairstow had the audacity to come at Shubman Gill के what you were saying to Jimmy Anderson. भाई पहले खुद का गेम तो देख लो दोस्त, कितने साल हो गए रन नहीं बनाए आपने। शुभमन गिल ने सीरीज में आपको आउट परफॉर्म किया है, आप बोल रहे हो कि how many hundreds do you have in England, how many hundreds do you have in India, और how many test victories do you have in India. What's the point of bringing that stat कि आपके इंग्लैंड में कितने ज्यादा है? आप भी तो घर के ही शेर हो। बैज़बॉल ने इंग्लैंड के बाहर किया क्या है? आप ऑस्ट्रेलिया में अपनी, मतलब आप अपनी ही होम कंडीशन में ऑस्ट्रेलिया वाली एशेज सीरीज जो थे वो, वो आप इसलिए ड्रॉ कर गए क्योंकि वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की टीम में दो तीन इंजरीज हो गई थी, नेथन लायन वगैरह इंजर्ड हो गए थे। तो आपने तो कुछ भी नहीं किया, आप हमें बोल रहे हो भाई। पाँच मैच की सीरीज ये व्हाइट वॉश हो सकती थी, but I am I am really proud of the boys, the way they handled the pressure after first test match. और जिस तरीके से राहुल द्रविड़ और रोहित शर्मा ने इस टीम में नए प्लेयर्स इनहेरिट किए हैं, आकाशदीप को इनहेरिट किया, सरफराज को इनहेरिट किया, ध्रुव जुरेल को इनहेरिट किया, Devdutt Padikkal for that matter, इस मैच में आपके रजत पाटीदार नहीं खेल रहे थे। आप ये मान के चलो कि इस वक्त पे सारे प्लेयर्स परफॉर्म कर रहे हैं, जितने भी आपके न्यूबीज थे। इवन रजत पाटीदार ने अपने पहले मुकाबले में थर्टी ऑड रन बनाए थे, तो उन्होंने भी फेयर अमाउंट ऑफ रन बना दिए। इतने उनके सौ टेस्ट मैच खेलने वाला प्लेयर बना रहा है। कुलदीप यादव ने इस टेस्ट सीरीज में जॉनी बेयरस्टो से ज्यादा डिलीवरीज खेली हैं। तो this shows the character of our players, this shows the temperament of our players, this shows the zeal and the determination of our players to win the test series. आप फील्डिंग की बात करो, ठीक है, कुछ कुछ सेक्टर्स में हमारी फील्डिंग्स कमजोर थी, बट आप ये देखो कि हमने कोई भी टेस्ट मैच में सेशंस कुछ एक आध भले ही खराब खेले हों, लेकिन हमने ओवरऑल टेस्ट मैच में परफॉर्मेंस हमारी खराब नहीं रही। And that's what the most important part is. ये सीरीज विक्ट्री इतनी बात की नहीं जाएगी सीरीज विक्ट्री, क्योंकि इसमें विराट कोहली वगैरह नहीं थे, बट ये सीरीज विक्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट थी क्योंकि आपके पास कोई सीनियर फिगर था नहीं बैटिंग ऑर्डर को संभालने वाला, और आपके तब ये यंग गन स्टेप अप किए हैं। जायसवाल वॉज वेरी अनलकी कि वो सुनील गावस्कर के सर का जो रिकॉर्ड था most number of runs in a bilateral series, उसका रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाए, but scoring two double hundreds, scoring you know such important runs in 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 such tight fixtures. उसके बाद आज मैन ऑफ the series का अवार्ड मिला है, कुलदीप भाई को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड मिला है, डिजर्वेडली सो यार। एंड यहाँ से अब इंडियन क्रिकेट टीम का जो राइज है ना, वो टेस्ट क्रिकेट में ऊपर ही होगा, देख लेना तुम, क्योंकि बीसीसीआई अब मजाक के मूड में नहीं है, वो कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते अपने, आप बोलोगे टेस्ट क्रिकेट फॉर्मेट के साथ। They really want to dominate, और दो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल हारने के बाद they don't want to lose any more finals of this red ball format. तो मैं तो काफी एक्साइटेड हूँ इंडियन टीम के फ्यूचर को लेकर। और पता है सबसे ज्यादा मजा कब आएगा? जब इंडियन टीम अभी यहाँ पर डाउन अंडर जाएगी ऑस्ट्रेलिया ट्रेवल करके, तब सीरीज में सिलेक्शन क्या होगा, प्लेयर्स कौन से होंगे जो ट्रेवल करेंगे, क्योंकि तब आपके पास ऋषभ पंत वापस आ जाएँगे, मोहम्मद शमी वापस आ जाएँगे, विराट कोहली, के एल राहुल, सारे के सारे वापस आ जाएँगे। तब असली हेडेक आएगा टीम इंडिया के सिलेक्शन कमेटी के पास कि अब इनमें से कौन से प्लेयर लेकर जाएँगे। अगर मुझे इस सीरीज में ना रोहित शर्मा की कप्तानी को रेट करना हो, I will rate it ten out of ten. चाहे फील्डिंग प्लेसमेंट की बात करो, जिस तरीके से उन्होंने आ, आप बोलोगे बॉलिंग चेंजेस किए, सेशंस हारे, लेकिन फिर उन अगले सेशंस में आके कमबैक भी किया। और यही ब्यूटी है टेस्ट क्रिकेट की भाई। आप जो लोग भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट को खुदा बना के बैठे हुए अपने दिमाग में, टेस्ट क्रिकेट का एक्साइटमेंट कभी भी कोई और फॉर्मेट मैच नहीं कर सकता। Test cricket is a pure skill based format. वो आपका मेंटल स्ट्रेंथ, वो आपका स्किल टेस्ट, हर चीज लेता है। आपकी कप्तानी की परीक्षा होती है, आपके बॉलिंग बेसिकली स्ट्रेंथ की परीक्षा होती है, आपके मेंटल स्ट्रेंथ की परीक्षा होती है, आपकी रेजिलियंस, आपकी फिटनेस, सारी चीजें आपकी टेस्ट क्रिकेट में ही टेस्ट होती हैं। I am really happy कि इंडियन अब क्रिकेट वापस से पटरी पे आ रहा है, वो आईपीएल खुमारी से निकलने की कोशिश कर रहे हैं हम, और चीजें सही डायरेक्शन में मूव होती दिख रही हैं। फोर वन की test victory against this Bazball team जिसकी सिर्फ हाइप थी और कुछ नहीं था। I am really proud of the boys and I hope आप लोग भी प्राउड हो गए।
बाकी सब्सक्राइब करना मत भूलना क्रिकबेट को फॉर डेली क्रिकेटिंग कंटेंट, और इसी के साथ मैं आपके साथ और वीडियोस ऐसे ही शेयर करता रहूँगा और इंफॉर्मेटिव शॉर्ट शेयर करता रहूँगा। सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन हिट करिए एंड जल्द से जल्द इस चैनल को पहुंचाइए हंड्रेड के तक। पहले टेन के करते हैं आज और फिर हंड्रेड के तक पहुंचेंगे। बाकी बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।